दोस्तों, मध्य परदेश के कुनो नेशनल पार्क में धीरे धीरे नर चीटो को बाडे में चोड़ा जा रहा है कुछ दिन पहले दोचीतो को चोड़ा गया था और अब तिसरे चीते ओबान को भी छोड़ दिया गया है पांच मादा चीतों को भी बड़े बाड़े में छोड़े जाने को लेकर एक्सपर्ट विचार कर रहे हैं इसी बीच बड़े बाड़े में छोड़े गए चीते उबान ने अपने नाम के अनुरू पार्क में अपना पहला शिकार एक चीतल को बनाया है लेकिन चीतों के लिए पार्क के आसपास खत्रा भी मनरा रहा है तरसल यहां कुनो नेशनल पार्क की पेट्रोलिंग टीम के सामने एक तेंदुवा दिखाई दिया जो काफी देर तक घुमता रहा आपको बता दें कि तेंदुवे का विचलन करना यहां नई बात नहीं है क्योंकि यहां बड़ी संख्या में तेंदुवे हैं लेकिन अधिकारियों को डर है कि चीते वा तेंदुवे के बीच अगर संगर्स हुआ तो कौन किस पर भारी पड़ेगा क्योंकि कत काथी में तेंदुवे के सामने चीते कहीं नहीं टिकते लेकिन रफ्तार के मामले में तेंदुवे चीते के सामने कहीं नहीं टिकते ऐसे में कौन किस पर भारी पड़ सकता है यह कहां नहीं सकते गाइस वीडियो को लाइक वाच चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले